सिंगरोली में जोला चाप डाक्टरों से लोग परिशान हो चुके हैं। इन डाक्टरों पर ना तो प्रशाशन कोई कारवाई कर रहा और ना हिच्ची की सभिवाक क्या दिकारी। इन जोला चाप डाक्टरों की गल्ती की वज़े से कई मरीजों को मुसीबत कर सामना करना ऐसे जोला चाप डॉक्टरों के ऊपर प्रिशाशन ने अब तक ना ही कोई पावंदी लगाई है और ना ही कोई कारवाई की बताया जा रहा है कि सराई थाना छेतर के जारा गाउन निवासी रगुनात पनिका की कमर में दर्फ हुआ परीजन गाउं के जोला चाप डॉक्टर अजय सरकार बंगाली के पास ले गए अजय बंगाली ने रगुनात को इंजेक्शन लगा दिया जिससे रगुनात की हालत और खराब हो गए और वह बिहोश हो गया कुछ दिर बाद रगुनात की हालत और बिगणने के करण उसकी मौत हो गई मौत को लेकर परिजनों ने हंगामा कर दिया मृतिक के परिजनों ने डॉक्टर अजय बंगाली पर इलाज के लापरवाही कारोप लगाते हुए करवाई की मान की है मृतिक के परिजनों ने इसकी शिकायत पुलिस से की फिलहाल आरोपी डॉक्टर फरार बताया जा रहा है उधर पुलिस सा कहरा है कि पोस्टमाटम रिपोर्ट आने के बाद ही मृतियों के असली वजह पता चल पाएगी पुलिस द्वारा आरोपी जुलचाव डॉक्टर की खोज की जा रही है कि आरोपी जो FA रूएग्जाटमी है छिव उफटी से का samimra जबती कि रही जुड़िगा लिए डियुट मदा आरोपी भींणाथ तर्गो फॉझत में में कि भींडरिपो Unfortunately संगीत 300 लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक थेलों से मेलों तक पकडंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राजडीती से उटनीती तक दखन न्यू आप देख रहे हैं दखल न्यूज